बच्चों, आज हम Great Caliphs Of Islam यानी खुलफ़ाए राशिदीन का चैप्टर जो है उसका पहला सबक करेंगे। आपको, क्योंकि आप class 4 के स्टूडेंट हैं तो इसमें से जो मुश्किल अल्फाज हैं उनके मानी जानेंगे और बाकी उसके बाद इसकी कॉम्प्रीहेंशन करेंगे। रिलीजियस का मतलब होता है मजहबी, पॉलिटिकल सियासी, और गाइडेंस का मतलब होता है रहनुमाई। तो जो खुलफ़ाए राशिदीन हैं वो चार हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत उस्मान और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। तो उस वक़्त जो खुलफ़ा थे वो मज़हबी भी थे, यानी इस्लाम के ऊपर अमल करने वाले, और उन्होंने सियासी इदारे भी चलाए, लेकिन वो कुरान की भेजी हुई रहनुमाई जो है कुरान के और हदीस के असूलों के ऊपर अमल करते थे। आजकल के सियासी लोगों की तरह नहीं कि जिनको मज़हब का कोई इल्म ही नहीं है। अल्लामा इकबाल का बहुत एक खूबसूरत शेर है, जलाले बादशाही हो के जमहूरी तमाशा हो, जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेज़ी। दीन का मतलब है तरीका, तो दीन तो हमें ज़िंदगी गुजारने का सलीका सिखाता है, वो तरीका देता है जिस पे सीधे रास्ते पे चल के हम अल्लाह को, अ, अल्लाह के नेक बंदे बन सकें। तो सियासत से अगर दीन जुद, जुदा हो जाए तो पीछे चंगेज़ी रह जाती है। अफेक्शन का मानी है प्यार और मोहब्बत, और पायस कहते हैं मुत्तकी दीनदार को, नेक बंदे को, जो अल्लाह से डरते हुए जो अपने फ़राइज़ हैं वो पूरे करे। जैसे हज़रत अली से मुत्तकी की तारीफ़ पूछी गई तो हज़रत अली ने जवाब दिया कि तुम एक रास्ते पे पगडंडी पे चल रहे हो जिसके दोनों तरफ खारदार झाड़ियाँ हैं, तुम अपने कपड़े बचाते हुए उससे गुजरो, तो इसको कहते हैं तकवा, यानी दुनिया में रहना लेकिन दुनिया की आलाइशों से अपने आप को महफूज रखना। जेनरस कहते हैं सखी और फयाज को। तो आ, आप क्या आप सखी और फयाज हो सकते हैं एज अ स्टूडेंट? बिल्कुल, सखी और फयाज होता है जो दूसरों के लिए आसानियाँ देता है, और जनरॉसिटी को चैरिटी भी कहते हैं, सदका भी कहते हैं। तो हम देखते हैं कि हम एज अ स्टूडेंट एक बच्चे होते हुए आप कौन-कौन से काम कर सकते हैं। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि स्माइल इज सदका, कि मुस्कुरा कर देखना भी सदका है। तो आप हमेशा चेहरे पे मुस्कुराहट रखते थे, तो हमें भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल करते हुए मुस्कुराहट चेहरे पे सजानी चाहिए।
फिर plant a tree it is a continuous charity. अगर आप पौधे लगाते हैं तो ये भी एक सदका जारिया है। तो हमें आप तो हमें साइंस ने बताया है कि ऑक्सीजन हमारे लिए कितनी ज़रूरी है, तो हमें पौधे लगाने चाहिए। बेशक अगर आपके घर में जगह नहीं है, कोई गमला, कोई पुराना टायर, कोई पुराना टीन का डब्बा, उसमें भी एक छोटा सा पौधा लगा सकते हैं। फिर है to remove harmful things from the roads is सदका। अगर कोई छिलका पड़ा हुआ है, कोई कचरे का टुकड़ा पड़ा हुआ है, कोई पत्थर पड़ा हुआ है, उसको रास्ते से हटाना भी सदका है। तो आ, जो आ, आप देखते हैं कि हमारी अगर हम ये सफाई की आदत अपना लें कि अगर हमने अपने घर में, अपने स्कूल में, अपने गलियों में कोई कचरे की चीज़ पड़ी है उसको हम उठा के साइड पे कर दें तो ये भी सदका है। तो हमारी गलियां, घर और बाज़ार जो है वो साफ़ सुथरे हो जाएं। फिर है अल्लाह का ज़िक्र करना भी सदका है। अल्लाह को याद करो, अल्लाह जो है उससे तुम्हें फलाह नसीब करेगा। तो चलते फिरते, उठते बैठते अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहान अल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, ये अज़कार अपनी ज़ुबान पे रखने चाहिए। फिर the Prophet said enjoying all is good is सदका। जो अल्लाह ताला की तरफ से भलाई मिलती है उसका शुक्र अदा करना भी सदका, यानी अल्लाह ने जो आपको नेमतें दी हैं उनका शुक्र अदा करें। और सदका जो है वो दोज़ख से रिहाई का ज़रिया बन जाता है। आगे है अपोनेंट। अपोनेंट कहते हैं मुखालिफ को। डिस्टिंग्विशेस फ़र्क करने करना दो चीज़ों में, और इंस्टेंटली फौरी तौर पर। आगे फिर एक और जगह आया है मार्टरडम। मार्टरडम कहते हैं शहादत को, अल्लाह की राह में अपनी जान का नजराना पेश करने वाले को मार्टर कहते हैं और वो शहादत के रुतबे पर फायज़ होता है। और करेजियस कहते हैं बहादुर और शुजा को। तो अल्लाह ताला के नब, जो नबी हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका फरमान है कि जो मार्टर्ड होते हैं, जो शहीद होते हैं, वो जन्नत में जाएंगे। और कुरान में भी आता है कि जो अल्लाह की राह में अपनी जान का नजराना पेश करते हैं उन्हें मुर्दा मत कहो, क्योंकि वो अल्लाह के यहाँ ज़िंदा हैं और अपना रिज़्क पाते हैं। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।